अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल हैं आप सबके? I hope आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग morning routine से मैंने स्टार्ट किया, ठीक है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली morning productive routine with my kids, ठीक है। मॉर्निंग में मैं क्या क्या करती हूँ, ईच एंड एवरी थिंग, हर छोटे छोटे सीन में मैंने ये क्लिप जो है ना रिकॉर्ड किया और आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। अभी है जी मॉर्निंग का टाइम और आज था जी मंडे, ठीक है। वीकेंड स्टार्ट हुआ था, मतलब कि रूटीन न्यू वीकेंड स्टार्ट हुआ था। सबसे पहले मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, ठीक है। और क्या करती हूँ, ये जो नमाज़ होती है ना, चाहे मैं दो नफल क्यों ना पढ़ लूँ, दो फ़र्ज़ क्यों ना पढ़ लूँ, मैं ज़रूर पढ़ती हूँ, क्योंकि ये मैं कहती हूँ अगर मैं नहीं पढ़ती ना, मैं सारा दिन बेचैनी का गुजरता है। और फिर मैं कुरान शरीफ पढ़ती हूँ, चाहे मैं एक सूरत पढ़ूँ, चाहे मैं अल्लाह के नाम पढ़ूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पढ़ूँ, छोटी छोटी जो आयात होती है ना, छोटी छोटी, वो पढ़ूँ, लेकिन मैं ज़रूर पढ़ती हूँ। मेरा ये सबसे बड़ा सुकून डॉट कॉम है। उसके बाद जी मैं अपने काम स्टार्ट कर लेती हूँ। आज मैंने मॉर्निंग से ही अपना व्लॉग स्टार्ट कर दिया था और ये मेरी बहुत प्रोडक्टिव रियलिस्टिक जो होती है ना, होममेड हाउस वाइफ की छोटी सी सिंपल सी रूटीन मॉर्निंग, ये वो वाली रूटीन है। यहाँ पर जी वो देखें, आप लोग देख ले सकते हैं ताहा, मेरे जो मेरे पुराने फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, वो जानते हैं कि मेरे माशाल्लाह से दो बेटे एक बेटी हैं और ये बड़ा बेटा अभी रिसेंटली स्कूल इसको एडमिशन करवाया मैंने और अभी इसको मैंने उठाया था तो ये ज़रा सेट वेट होता है, तब तक मेरी जो बेटी है फ़िज़ा, तो इसको मैं जल्दी से नीट एंड क्लीन कर देती हूँ। इसको मैं अच्छे से वॉश कराती हूँ, इसके हैंड, इसका फेस, ताकि इसको होश आए, उसको एक्टिव रखती हूँ, तब तक वो भी तैयार हो जाता है। यहाँ पर जिसकी मैं बना रही थी पोनी, ठीक है, और साथ साथ मैं किचन में इनका लंच बॉक्स की ना प्रिपरेशन कर रही थी और लंच बॉक्स प्रिपेयर किया। फिर उसके बाद इनको अच्छे से तैयार करके मैं भेजती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अगर थ्री टू फोर आवर्स भी रात में अपनी नींद पूरी कर रही हूँ ना, क्योंकि हम लोग को ऐसी आदत पड़ी हुई है, जैसे कि हम लोग यूट्यूब चैनल है तो हम लोग सारा इसको वेट एंड वॉच करते हैं, व्लॉग सोचते हैं, नेक्स्ट कंटेंट सोचते हैं, तो काफ़ी टाइम ना, टाइम टेकिंग काम है, काफ़ी टाइम लग जाता है हम लोगों को सोने में। लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सुबह मॉर्निंग में एक्टिव उठूँ, ठीक है, अपने बच्चों के लिए उनको अच्छा सा इन्वायरमेंट दूँ, उनसे बातें करूँ, उन पर दुआएँ पढ़ के फूकूँ और ताकि वो अच्छे से जा सकें। अच्छा, सॉरी टू से, थोड़ा सा जो क्लिप है ना आगे पीछे हो गया। सबसे पहले मैंने इसको ये यूनिफॉर्म जो है ना वो पहनाई थी, वेयर कराया था, उसके बाद सॉक्स पहनाई थी, उसके बाद मैंने इसके बाल बनाए थे, लेकिन वो थोड़ा सा ना एडिटिंग में आगे पीछे हो गया। खैर वही है जो सच जो है ना वही मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और आप सबका बहुत शुक्रिया, thanks a lot कि आप लोग मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। कल मैं अचानक से रैंडमली वॉच लाइव आई थी तो काफ़ी लोगों ने वॉच किया, काफ़ी लोगों ने पसंद किया, तो सबका जी शुक्रिया। और यहाँ पर जी मैं अपने बच्चों को परफ्यूम वगैरह तो अभी से नहीं लगाती, लेकिन ये मेडोरा पाउडर, इसकी खुशबू काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है, ठीक है, और बच्चों में ना बहुत भीनी भीनी सी खुशबू आती है, तो मैंने इनको आदत वगैरह पहनाई हुई है कि मैं गर्मियाँ सर्दियाँ इनको लगाती हूँ ताकि इनको पता चले कि हमने जी ये लगाना है और इनको पता अभी से चले कि हम में से ना स्मेल आनी चाहिए, अच्छी वाइब्स आएँ, ठीक है। जब मतलब टीचर्स वगैरह इनके पास बैठते हैं, करीब होते हैं बच्चे, तो अच्छी वाइब्स आती हैं। यहाँ पर जिनका लंच भी प्रिपेयर कर लिया था और अब ये इनके लंच जो है ना मैं बैग में रख रही हूँ और इनको सी ऑफ़ करूँगी अच्छे से अपने बच्चों को। अल्लाह ताला इनको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। ये गए जी बच्चे रिक्शा में जाते हैं सुबह मॉर्निंग में स्कूल और फिर छोटे टाइम इनके बाबा इनको ले आते हैं। यहाँ पर जी वेदर आप लोग देख सकते हैं, इतनी धुंध, इतनी स्मोक थी या धुंध थी नहीं पता, लेकिन काफ़ी काफ़ी ठंडा मौसम था। खैर अभी दिसंबर का फुल मंथ जो है ना बच्चे जाएंगे वहाँ पे स्कूल जाएंगे अभी। यहाँ पर जी मैं थोड़ी बहुत लाउंज के ना टीवी लाउंज की सफाई कर लेती हूँ, सारे जो बिखरा बिखरा होता है ना उसको समेट देती हूँ। लेकिन इसके बाद मैं अगेन सोती हूँ थोड़ी देर के लिए, तकरीबन टू आवर्स तकरीबन थ्री आवर्स सो जाती हूँ, क्योंकि मेरा जो स्केड्यूल होता है ना, टाइम होता है, शेड्यूल होता है, मैं उसको देखती हूँ कि बच्चे जो है ना मतलब कि कब तक आएंगे और आज मैंने क्या क्या काम करने, आज मैंने कुकिंग किस तरह की करनी है, तो उसके अकॉर्डिंगली ना मैं क्या करती हूँ अपने टाइम को अरेंज करती हूँ और फिर रेस्ट कर लेती हूँ। फिर उसके बाद मैं अगेन एक्टिव हो जाती हूँ। फिर सारा दिन चल सो चल काम शाम, कुकिंग, बच्चों के बच्चों को अच्छा सा ख्याल, उनकी टेक केयर, जैसा कि वो स्कूल से आते हैं उनको अच्छा सा नीट एंड क्लीन घर के इंसान कपड़े वगैरह वेयर करती हूँ। और यहाँ पर अगेन जो है ना शॉर्ट जो है ना थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, तो अभी मतलब बच्चों को इतना जल्दी रेडी कर देती हूँ अर्ली, तकरीबन फिफ्टीन मिनट्स, ताकि ये जो है ना बच्चे एक्टिव भी रहें एक्टिव भी रहें और रिक्शे वाले का इंतज़ार करते हैं, ठीक है। और मैं साथ साथ अपने जो काम है ना उसको समेटती रहती हूँ। यहाँ पर जी मैं जल्दी से उठ के ना सबसे पहले जो काम करती हूँ, ख़ुद को भी फ़ील जो रिलैक्स करवाती हूँ, ख़ुद को अच्छा से रिलैक्स फ़ील कराती हूँ, जिसमें मैं अच्छे से ना नीट एंड क्लीन अपनी स्किन केयर भी कर लेती हूँ। और मेरी आदत है सारा विंटर्स मैंने ना सॉक्स नहीं उतारने, सॉक्स और शूज़ में घर में भी कंफर्टेबल होकर चलती हूँ, ठीक है। अगर मैं शूज़ नहीं भी पहन रही ना तो मैं सॉफ्टी जो होता है ना वो ज़रूर पहनती हूँ, लेकिन सॉक्स ज़रूर पहनती हूँ। इससे ये होता है कि मेरे पैरों के ज़रिए से ना ठंड नहीं चढ़ती और हम सारा दिन इजीली काम कर सकते हैं, ठीक है। और मैं सबसे पहले अपने आप को सुकून देती हूँ, जैसा कि मैं अपनी मॉर्निंग स्किन केयर कर लेती हूँ, मैं आराम सुकून से बैठ के पानी पी लेती हूँ। जब बच्चे स्कूल गए होते हैं अच्छे से मैं और छोटा जो है ना वो ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। इससे ये होता है कि अगर मैं ख़ुद का ख्याल रखूँगी ना, अगर मैं ख़ुद एक्टिव रहूँगी तो ही मैं अपने बच्चों की टेक केयर कर सकूँगी। देखें अगर मैं नींद नहीं पूरी करूँगी, अगर मैं सुकून से बैठ के पानी नहीं पीऊँगी, अगर मैं सुकून से बैठ के चाय नहीं पीऊँगी, तो मैं अपने बच्चों का क्या ख्याल रखूँगी। मैं बिल्कुल उनका जो ख्याल है ना वो नहीं रख पाऊँगी। वो इसलिए कि जब मैं खुद लेज़ी होंगी तो बिल्कुल भी ज़ाहिर सी बात है उनको मैं क्या अच्छा इन्वायरमेंट दूँगी। इसलिए अब आप यकीन करें जब मेरे बच्चे हुए, अब वो उन्होंने होश संभाला तो मैंने थोड़ी सा ना अपने आप को और चेंज किया है। और पहले जो है ना इंसान जब नई नई शादी होती है तब ज़रा अच्छी यंग वाइब्स आती हैं हमें, तो हमारे अपने भी बड़े नाज नखरे होते हैं, लेकिन खैर इंसान को वक्त के साथ साथ ख़ुद को चेंज कर लेना चाहिए। यहाँ पर जी मैं मल्टी विटामिन्स लेती हूँ, ठीक है। पहले मैं बिल्कुल नहीं लेती थी, अब मेरी थोड़ी सी एज भी ऐसी है और बच्चों के बाद स्ट्रगल के बाद वीकनेस बहुत ज़्यादा है, तो ये हाईली डॉक्टर रिकमेंड जो है ना वो किया हुआ है। ये है आयरन की और विटामिन डी की और फोलिक एसिड की, ठीक है। आप लोग भी अपने डॉक्टर से कंसर्न कीजिए और ज़रूर मल्टीविटामिन्स लीजिए।
इससे ये होगा कि आप लोगों को ना बीमारियाँ जो है ना वो जल्दी घेराव नहीं करती हैं। और आजकल काफ़ी ज़्यादा ना विंटर्स हैं तो बैक पेन होता है उन मदर्स को जिनका सी सेक्शन हुआ होता है और जिन्होंने अपना टे अपनी टेक केयर नहीं की होती। कभी मैं आप लोगों को अपनी ना अपने बच्चों की मतलब जो स्टोरीज़ होती हैं ना वो भी सुनाऊंगी कि मैं क्या क्या करती थी या मेरे बच्चे मतलब हुए ना तो मैं किस तरह से बिल्कुल अपना ख्याल नहीं रख पाई। लेकिन खैर अब मैं अपनी टेक केयर करती हूँ। कहते हैं ना वो कि self love is most most important. यहाँ पर जी मैं थोड़ा थोड़ा किचन समेट लेती हूँ, जैसे कि स्टोव को साफ़ कर लिया, हेल्पर के आने से पहले कभी ब्रेकफास्ट पहले कर लेती हूँ मैं सुकून से, कभी ऐसा होता है कि मैं बाद में कर लेती हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ी थोड़ी ना क्लीनिंग कर लेती हूँ उसके आने से पहले, हेल्पर के आने से पहले, क्योंकि फिर वो आती हैं, फिर वो अपना काम करके चले जाती हैं, फिर जी कुकिंग का टाइम होता है, फिर सारा दिन ऐसे ही चल सो चल। और मैं बहुत सिंपल सी बनती हूँ, जैसी मैं हूँ ना वैसे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया,
Thank you so much guys, thank you. बल्कि बहुत अच्छी सी मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली जो कि मेरे वॉच करती हैं व्लॉग्स को, लाइक भी कर देते हैं और शेयर भी कर देते होंगे। सो आप सबका बहुत शुक्रिया, बहुत ज़्यादा शुक्रिया। ठीक है जी, यहाँ पर जी आपकी बहन क्लीनिंग कर रही है सारा। ये होता है अगर हम लोग जल्दी उठ जाते हैं तो हम लोग ख़ुद को भी देखें, मैंने टाइम दिया, मैंने नमाज, अच्छा नमाज़ पढ़ने का जो टाइम है ना, सुकून है, वो अकेले बैठ के पढ़ने का, तस्बीहां करने का, क्योंकि बच्चों के साथ ना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। और कभी ऐसा होता है कि हम लोग बोलते हैं, बच्चों को डांट देते हैं, हमारा वज़ू टूट जाता है। तो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जब बच्चे ना हो तब मैं कुरान पाक ज़रूर पढ़ूँ। आप यकीन करें मुझे कुरान पाक पढ़ने की बचपन से आदत है, चाहे मैं थोड़ा पढ़ूँ चाहे मैं ज़्यादा पढ़ूँ, आधा पारा पढ़ूँ, लेकिन मैं ज़रूर पढ़ती हूँ। मैं इस तरह करती हूँ, कुरान पाक जो है ना वो स्टार्ट कर लेती हूँ, फिर दो दो रुकू, एक एक रुकू ज़रूर जो है ना वो पढ़ना शुरू कर देती हूँ, थोड़ा थोड़ा पढ़ती रहती हूँ। इससे मुझे बहुत सुकून मिलता है। मैं कहती हूँ दुनिया में कभी भी किसी को भी अपनी दुख ना सुनाओ, अपने बारे में अपने वीक पॉइंट मत दो, खुद इतने स्ट्रॉन्ग बनो, इतने स्ट्रॉन्ग बनो कि सबसे ज़्यादा आप लोग कनेक्शन जो है ना अल्लाह से मजबूत रखो। आप लोग नमाज़ पढ़ो, कुरान शरीफ पढ़ो, तस्बीहां करो। जैसे आप लोग ये सोचते हो ना ब्रेकफास्ट में ये खाना है, बच्चों को ये खिलाना है, लंच में ये खाएंगे, इसी तरह आप लोग ये भी सोचो इस टाइम ये तस्बीह करेंगे और इस टाइम ये कुरान शरीफ पढ़ेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे। तो खैर बातों बातों में मैंने अपनी मेडिसिन थी वो भी ली, ठीक है। मॉर्निंग में मैं ऐसे ही करती हूँ, अपने जो काम होते हैं वो कर लेती हूँ, सारा दिन फिर नहीं होश आती। अच्छा मेरी बहनों, मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली, ये कल का ना लंच की रूटीन थी जो मैंने थोड़ी सी शूट की थी, लेकिन अब जैसा कि मॉर्निंग का काम ख़त्म हो गया था तो फिर मैंने ये ऐड कर दिया और मैंने कहा व्लॉग भी ज़रा ना टेन टू इलेवन मिनट्स का हो जाएगा। और यहाँ पर जी मैं बना रही थी सब्ज़ी, आलू गोभी की सब्ज़ी। काफ़ी दिन हो गए थे हम लोगों ने सब्ज़ी नहीं बनाई थी और हम लोगों को ना बहुत मज़ा आता है, हम लोग घर का फुल्का बनाएं, सलाद बनाएं और साथ सब्ज़ी बनाएं ना भुनी हुई, सब लोग हमारे घर में शौक़ से खा लेते हैं। और काफ़ी टाइम हो गया था, गेस्ट वगैरह हुए तो फिर इंसान का जो मेन्यू ना वो चेंज होता रहता है। यहाँ पर जी सब्ज़ी को मैं अच्छे से धो के काट रही हूँ और साथ में बच्चों के फ्राइज़ रखे हुए थे। अच्छे से मसाले की भुनाई की। मैं आलू गोभी जब भी बनाती हूँ ना इसमें बहुत ज़्यादा स्पाइसेस ऐड करती हूँ, जिसमें ज़ीरा, अजवाइन, जिसमें red chilli powder, red chilli, green वाली चिलीज़।
बहुत ही ज़बरदस्त डिलीशियस सब्ज़ी बनती है, आप पराठे के साथ खा सकते हैं, चपाती के साथ खा सकते हैं। अच्छा, मैं कोशिश करूँगी, मैं देखूँगी व्लॉग में ना कि जिसमें मैंने प्रॉपर जो है ना आलू गोभी की सब्ज़ी की रेसिपी आप लोगों को दी हो, वो मैं आप लोगों के साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूँगी। और इसकी शामी कबाब की रेसिपी भी मैंने दी हुई है। मैंने दो जो लिंक है ना वो मैं अपने कमेंट सेक्शन में पिन करूँगी। आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने उसको जाके फुल वॉच करना है, लाइक करना है और शेयर करना है। और तकरीबन ये जो शामी कबाब के शायद फिफ्टीन डेज़ पहले मैंने ना ये व्लॉग शेयर किया जिसमें मैंने प्रॉपर जो है ना शामी कबाब की रेसिपी शेयर की है, कैसे आप लोगों के अच्छे इंग्रेडिएंट में, कम इंग्रेडिएंट में अच्छे शामी कबाब बन सकते हैं, टूटेंगे भी नहीं और बेहतरीन डिलीशियस से बनेंगे। और आप लोगों ने जाके ना वो भी फुल वॉच कर लेना। और आप लोग वैसे काफ़ी हद तक वॉच करते हैं, मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं तो इंसान को बड़ी अच्छी वाइब्स आती हैं। खैर thanks to अल्लाह, अल्लाह ताला जहाँ रखता है ना बहुत बेहतर रखता है और अल्लाह ताला ही को ही पता है कि उसने इंसान को कैसे कहाँ से इज़्ज़त नवाजनी है, इज़्ज़त बख्शनी है, ये हम इंसानों को कुछ भी नहीं पता होता। खैर हम लोगों के पास इतनी नेमतें, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए इतनी ज़्यादा नेमतें ना, मैं सोचती होती हूँ कि हम लोग वाकई शुक्र अदा करें तो बहुत बहुत मतलब कम है जितनी नेमतें हैं। यहाँ पर जी लंच रूटीन थोड़ी सी आपकी बहन ने आप लोगों के साथ शेयर कर दी। यहाँ पर बन रही थी चाय और अभी थी मासी के लिए चाय बना रही थी, अपने लिए और अम्मी के लिए। और हमारे स्पेशल डिलीशियस हमारे लिए आई थी गुलाब जामुन की मिठाई, हम लोगों ने वो इंजॉय की। और आप लोग जानते होंगे कि मैं टी लवर हूँ, मुझे चाय पसंद है। जब मैंने खुद की अपनी कंपनी इंजॉय करनी होती है ना, नमाज़ पढ़ती हूँ, कुरान शरीफ पढ़ती हूँ, उसके बाद सुकून से चाय बनाकर पीती हूँ, साथ कुछ ना कुछ मीठा ले लेती हूँ, चाहे बिस्किट हो चाहे मिठाई घर में हो तो वो ले लेती हूँ, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं मैं लेती ताकि मेरा वेट मेंटेन रहे, क्योंकि मैं वेट भी कॉन्शियस हूँ। अच्छा, मैंने बहुत सारे वेट के अबाउट भी ना वो किए हैं व्लॉग जो है ना अपलोड किए हैं, वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। मैं भी मेरी किसी बहन की हेल्प हो जाए, मेरी किसी एडवाइस से, किसी टिप से कि मैंने कैसे होममेड बगैर एक्सरसाइज के बेली फैट कम किया, कैसे ख़ुद को मेंटेन किया। और I hope आप लोगों को मेरा जो जितने भी व्लॉग शेयर किए सारे जो व्लॉग हैं ना आप लोगों के साथ इंफॉर्मेटिव हों, आप लोगों के साथ मतलब आप लोगों को फ़ायदा ही हो उससे। और अगर ऐसा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। ये फ़िश भी मैंने आप लोगों को दिखा दी, बहुत अच्छी जूसी बनी थी। और अगर मेरी सिस्टर इन लॉ ये मेरे व्लॉग्स देख रही हैं तो शायद वो कमेंट करके आप लोगों को बताएं कि फ़िश वाकई बहुत अच्छी बनी थी, जिसमें नो स्मेल बिल्कुल भी नहीं। मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।